Ganapath, Tiger Shroff, Kriti Sanon, AMITABH BACHCHAN की Ganapath के बारे में बात करते हैं दोस्तों। देखो, एक अच्छी एक्शन मूवी एक नए कंसेप्ट के साथ आई है इन लोगों ने, और या it's a good story. Movie के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक नई कंसेप्ट है, 2070 में क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, एक पॉसिबिलिटी। एक ऐसी फिल्म थी, आ, एक कितना यार पंद्रह एक साल पहले आई थी शायद, हरमन बावेजा की एक फ़िल्म थी, देखो लव स्टोरी 2050, वो एक अलग कंसेप्ट के साथ उन्होंने लाने की कोशिश की थी, वैसी ही आप ये कह सकते हो। हालांकि वो सक्सेसफुल नहीं थी बॉक्स ऑफिस पे। सैडली अब ये लग रहा है कि थिएटर में ऑडियंस बहुत कम थी आ, इसकी भी, Ganapath की, तो इसका सक्सेस के बारे में तो अभी नहीं बता सकता हूँ कि मैं कुछ होगा या नहीं। और यहाँ पे मैं ऑनेस्टली बोलूँ, पर्सनली टाइगर के फैंस को ये मूवी पसंद आएगी, लेकिन बाकी के लोग पक्का यही बोलेंगे भाई ऐसा कैसे हो सकता है, ये होगा क्या। तो भाई मैं उन लोगों को यही बताना चाहता हूँ कि ये एक ऐसी फिल्म है कि एक अंदाज़ा लगाया गया है, फ्यूचर जाके किसी ने देखा नहीं है, ना कोई देख पाता है। ओके, तो ये बताने की ज़रूरत नहीं किसी को कि ये होगा क्या, ये होगा क्या, ये पता नहीं हमें क्या होगा क्या नहीं। पर जिस तरीके से एक नई कंसेप्ट के साथ इन लोगों ने स्टोरी बनाने की कोशिश की है, ये काफ़ी हद तक आ, मैं कहूँगा कि सक्सेस हुए हैं। टाइगर बेहतरीन डांस, एक्शन सीक्वेंसेस बहुत अच्छे हैं। वीएफएक्स की तारीफ़ मैं ज़्यादा करूँगा, AMITABH BACHCHAN का रोल काफ़ी सरप्राइजिंग है। Kriti Sanon looks very nice, I mean उनके जो एक्शन सीन्स है, हाँ आप नहीं बिलीव कर सकते हो, इतने उन्होंने अपनी तरफ से बेहतरीन कोशिश की है। सो भाई ओवरऑल ये मूवी आप एंजॉय कर सकते हो, उसमें कोई शक नहीं। मैं 5 में से 3 रेटिंग्स दूंगा। अब यहाँ पे आते हैं स्टोरी को लेके। देखो स्टोरी ऑनेस्टली बोलूँ तो स्टोरी थोड़ा सा आप कह सकते हो कि स्टोरी एक तरीके से प्रेडिक्टेबल है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप फिल्म में प्रेडिक्ट कर सकते हो, तो ये एक आ, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा क्योंकि अगर ये कंसेप्ट ही नया है तो थोड़ा सा प्रेडिक्टेबल स्टोरी होता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे बुरा यह है कि पूजा एंटरटेनमेंट ने इस मूवी की इतनी ख़राब मार्केटिंग की है कि आज I was shocked कि ये टाइगर की फिल्म है और थिएटर में लगभग मैं मिला के 6 टू लेके 7 लोग थे, 6 से लेके 7 लोग बोल रहा हूँ मैं, उससे ज़्यादा नहीं। और अगले शो में भी एट मोस्ट मैं कहूँगा, क्योंकि जो जो मैं थोड़ा बहुत गिन रहा था जब पार्किंग से हम निकलते हैं, मुझे नहीं लगता है भाई 12 से भी ऊपर होंगे अगले शो के। सो भाई रियलिटी आपके सामने है कि मार्केटिंग जब पूजा एंटरटेनमेंट जैसे लोग करते हैं तो लोग, लोगों तक मूवी पहुंचती ही नहीं है। ऑन अदर हैंड लियो की जो पब्लिक थी भाई वो पागल जैसी थी, तो क्या बोलूँ मैं। तो यही है भाई। आ, और ये यूट्यूबर्स इतना लेंगे इस मूवी को, मैं सोच भी नहीं सकता कि क्या रिव्यू, रिव्यू देंगे ये, क्योंकि मूवी देखने के बाद ये लोग बहुत कुछ बोलने वाले हैं, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। लेकिन पॉजिटिव रिव्यूज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए भाई। आ, और मैं एक बात बोलूँगा, मूवी में प्रेडिक्टेबल एंगल है, मतलब जो यहाँ पे आप कह सकते हो कि हाँ एक ये दो, दो सीन्स ऐसे हैं मूवी में जो आपको ऐसा लगेगा कि यार ये कुछ ज़्यादा ही हुआ, पर सिर्फ दो सीन्स। लेकिन ये लोग उन दो सीन्स को लेके इतना तहलका मचा देंगे ना, दो से तीन सीन्स को लेके, कि आप सोच भी नहीं सकते। सो भाई ऐसे नफ़रत फैलाने वालों को इग्नोर मारो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो वीडियो को। और एक बार देखने में कोई बुराई नहीं है मेरे भाई, और ओटीटी के लायक नहीं है भाई, ओटीटी पे नहीं देखो। I mean it's a good action sequences बहुत अच्छे हैं जो आप थिएटर में ही एंजॉय कर सकते हो। पर अब मार्केटिंग हुई नहीं इसकी, तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूँगा। मैं एक बात ज़रूर कहूँगा, इसका पिछले साल जो इतना तगड़ा हाइप था, अगर ये पिछले साल रिलीज़ कर देते ना तो भाई ये तहलका मचा देती ऐसा लगता है। देखते हैं, पाँच में से तीन रेटिंग्स दूंगा मैं। स्टोरी थोड़ा प्रेडिक्टेबल है ये मैं कहूँगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अगर आपने देखी है फिल्म तो बताइए कैसी थी।